Ji viewers welcome back good healthy morning आपको पता ही हमारा बेस्ट फाइव का सेगमेंट है और उसमें हम आपको हमेशा किसी न किसी एक किसी एक प्रोमिनेंट पर्सनालिटी से मिलाते हैं जो अपनी फील्ड में बहुत काबिल होते हैं, बहुत नामवर होते हैं और बड़ी उन, उन्होंने मेहनत की होती है उस पोजीशन पे पहुंचने के लिए। आज भी हमारे साथ एक ऐसी ही खातून मौजूद हैं। She is a CEO of Majmua Art Gallery और कंसल कंसल्टेंट हैं। Construction the Construction Trade Development Authority से भी इनका ताल्लुक है। हमारे पास मौजूद है महरीन इलाही साहिबा। अस्सलाम वालेकुम।
Thank you thank you for having me बहुत बहुत शुक्रिया आपका कि you remembered me very well बहुत बहुत शुक्रिया।
कैसी हैं आप? ठीक ठाक। How is life?
बस life is good very कहना चाहिए hectic very active and I am enjoying every moment of it.
hmm hmm पर लाइफ ऐसी होनी चाहिए।
बिल्कुल। Um, just to
अगर आपको एकदम से कोई फारिग कर दे कि कोई कोई काम नहीं है तो how would you feel?
Oh, very bored, very bored.
Oh, bored like anything.
But because uh, the gallery uh, that I started about 16 years ago, 16 साल पहले मैंने शुरू की थी, तो वो uh, has been uh, एक एक इंस्पिरेशन है मेरे लिए and it's it's something I really enjoy और उसकी वजह से मुझे मुख्तलिफ काम मैंने किए हैं ज़िंदगी में अपनी।
Hmm. Hmm.
I been a senior vice chair for FPCCI for, for women entrepreneurs and because of that gallery I answered an email जिसकी वजह से मैं कंसल्टेंट हूँ with the Trade Development Authority और दो साल से उस, uh, उधर भी काम कर रही हूँ and it's a full time job actually but the gallery has been my real passion.
Hmm. Okay. Real passion.
जी।
अच्छा मैम, आज हम लोगों ने साथ साथ अभी आपकी ज़िंदगी पे भी बात करते हैं। सबसे पहले आपसे पूछेंगे, एक पोल का सवाल है जी हमारे पास, और वो पोल का सवाल हम लोग हर रोज़ एक पोल का सवाल करते हैं और वो हमारी बड़ी रियल लाइफ सिचुएशन पे बेस्ड करता है।
अच्छा। राइट
जिस तरह आज हमारा पोल का सवाल है कि अगर आपके पेरेंट्स कोई गलत डिसीजन ले रहे हों, जो आपके साथ ज़्यादती हो रही हो या किसी और के साथ ज़्यादती हो रही हो और समझ में आ रहा है कि वो गलत डिसीजन है और पता भी चल रहा है और तो फिर आप कैसे रिटेलिएट करेंगे, क्या करेंगे, उनका साथ देंगे, नहीं देंगे?
ठीक है। जी। हाँ। हाँ। हाँ।
आप बीइंग ह्यूमन आप क्या करेंगे?
But it depends uh, how old you are.
Hmm
Sometimes people are too young to even uh, be able to stop their parents because parents have a, uh, you know, um, their authority figures.
hmm हम्म
तो यंगर uh, अगर आप uh, मतलब छोटी उम्र में हैं तो वो ज़रा मुश्किल होता है।
ये बड़ा अच्छा, मैम ने बहुत सही तरह पॉइंट आउट किया।
अब जी जी जी
टीनेजर अपने आप को समझते हैं कि वो सही डिसीजन ले रहे हैं, तब तक ना आप अपने पाँव पे खड़े होते हैं ना आपको दुनिया की समझ होती है।
हम्म नहीं बिल्कुल।
लेकिन उन लोगों का क्या मैम जो प्रैक्टिकल लाइफ में एंटर हो जाते हैं, जो कि प्रोफेशनल भी होते हैं, फिर भी वालिदैन के प्रेशर में।
हाँ, then it's a then it's a different ball game. They are able to make their own decisions.
hmm
They have started life you know at a very early age, working, they more mature.
hmm
और जो नहीं होते हैं, छोटी उम्र में हैं, छोटी उम्र में मेरा मतलब है even sometimes even in the early twenties if they still studying let's say and they not able to be you know making such for example किसी लड़की का शादी का uh, का कोई uh, रिश्ता है तो फिर उनको uh, और, और वो नहीं करना चाह रही मगर वो बता नहीं पा रही कि वजह क्या है।
hmm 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 hmm
तो बाज़ दफ़ा वो एंटर कर जाते हैं ऐसे बच्चे जो हैं ना they just get into it and I I have had a personal experience in that, so I can tell you कि you go you go through you go through some things, you know, because uh, they were maybe ordained, let's put it like that, that you could not stop it.
hmm hmm like hmm
तो इस तरह की चीज़ें भी हो, हो जाती हैं।
मैम फिर इस तरह की चीज़ें जब फेस की जाती हैं तो फिर क्या कॉन्सिक्वेंसेस आते हैं आपके सामने? Because उस वक्त आपके आप हथियार डाल देते हैं क्या करें you know
बस इस it becomes a हाँ नहीं हथियार नहीं डालें you have to sort of try and make the best of it. My advice is to always make the best, give it a go. If it's not working out, अगर आपको प्रॉब्लम्स आ रही हैं और आप नहीं कर पा रहे सिचुएशन को हैंडल, तो फिर आप at that after you think you done your best, उसके बाद आप कह सकते हैं कि भाई मैंने तो अपनी पूरी कोशिश की और ये बात नहीं बनी और uh, uh, हमें फिर you know uh, now you have to listen to me because whatever because then that person has gone through that experience with that uh, situation.
hmm you have to listen to me now because बहुत सारे बच्चे भी ऐसे होते हैं। yes पर बहुत सारे बच्चे ऐसे भी होते हैं ना जिनका प्रोफेशन वो कुछ और डिसाइड कर रहे हैं, उनको करना कुछ और है और वालिदैन उनको ज़बरदस्ती पुश कर रहे हैं, नहीं तुम यही बनो तो यही बनो।
जी हाँ बिल्कुल हाँ हाँ
फिर सिर्फ ये नहीं, और आज जिस तरह आपने शादी का डिसीजन कहा, जैसे अभी मैं व्यूअर्स को भी कही थी, उसमें भी कोई किसी और से करना चाह रहे हैं, कुछ अभी करना चाह रहे हैं, वो नहीं नहीं ये होगा ये होगा, ये होगा।
जी जी
मैं फिर ऐसे बहुत रिटेलिएशन देखी है, बट मैंने बड़े एक्सट्रीम लेवल की रिटेलिएशन देखी है बाय the way.
बिल्कुल।
लेकिन हाँ।
मेरा ख़्याल है कि it will be nice कि जो टीनेजर्स एजुकेशन जो ले रहे हैं पेरेंट्स को उनको <clears throat> कुछ चीज़ें अपनी मर्ज़ी की भी लाइन चुन लेनी चाहिए जो बच्चे इंटरेस्टेड हैं कि भाई हम इस फील्ड में जाना चाह रहे हैं and also if they have any let's say special talent उसको भी उभारना चाहिए और उस उस पे भी तवज्जो देनी चाहिए कि बच्चा कह रहा है I want to do my music classes I love piano yes or I want to do some dance or whatever, you know, it could be, I want, I'm very good at sports, I want to do that full time also.
हम्म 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 hmm Listen to your kid, listen to your kid. हाँ हाँ
So maybe have a solid degree in hand and yet pursue this on the side. You have to make these decisions कि उसको कैसे फिर आप juggle करेंगे and uh, then you are, then you have to make that effort on both sides.
your the thing you want to. Hmm. Ma'am, what was your personal experience इसमें?
Um, बस ये है कि हाँ एक था बट ये है कि अब I don't know if I want to comment on it but ये है कि या नहीं I don't I I just want to say कि you know it becomes very difficult for the person in life because you could be doing something else, doing really well, and suddenly something comes along which totally can, it can disturb your life.
आपने कहा ना आपका भी एक पर्सनल एक्सपीरियंस था इसमें। No, you don't have to comment on it. You have to tell us and we'll comment on that. <laughs>
And you have to be very strong in order to be able to कि आप उसमें फिर भी वाज़ेह तौर पे अपने अपनी बात भी मनवाएं और फिर आप कंटिन्यू भी करें जहाँ भी करना है आपने।
Exactly. हम्म।
So but it does these kind of odd things that when they happen आपको वो स्ट्रेंथ भी देते हैं और आप उससे सीखते भी हैं। तो उसमें ये आउटकम अच्छा है कि uh, अगर आप उसको इस तरह लें कि भाई it was a lesson in life kind of thing.
हाँ। hmm. hmm.
So and and it shouldn't deter you.
But if you but if you know that it's like bad with somebody, किसी और के साथ भी बुरा हो रहा है, not just you, किसी और के साथ, तो बीइंग ह्यूमन आप उस चीज़ को सपोर्ट करेंगे?
Yes. हाँ, या uh, मैं तो नहीं सपोर्ट करूँगी। I will feel quite upset about that person and I I try and <laughs> send send a message if possible if I know them, and if I don't know them then you know um, in whatever way I can uh, uh, tell, create awareness through writing, maybe in the paper, an article, or, or through uh, the, uh, the electronic media.
hmm. कि वो चीज़ रोक हाँ हाँ।
It's important to mention these things, and I'm glad that you brought it up because then I'm able to tell you very directly कि, um, you know, some things um, you have to uh, sort of, uh, yes, you have.
hmm. Stand up for this. Hmm.
And I think uh, for girls I say this most because लड़के तो चलें फिर भी निकल जाते हैं हत्ते से ना कहीं ना कहीं, क्योंकि वो पढ़ाई के लिए तो उन्हें जाना ही होता है, बट लड़कियां फंस जाती हैं क्योंकि उनके पास तो प्रेशर बड़ा होता है सोसाइटी का कि भाई you have to settle down by a certain age and फिर um, um, बच्चे कब होंगे and you know all these things start coming up, which is all right.
पर वो ये सोच के हाँ। हम्म हम्म। हाँ। hmm.
But I still think uh, women can marry even uh, closer to late 20s and early 30s if they want, if they want to have a profession.
हाँ हाँ।
Why not? People are becoming doctors, lawyers. पहले भी बन रहे थे, अब भी अब भी बन रहे हैं और अब तो माशाल्लाह मीडिया में भी कितने लोग आ गए हैं and you know uh, so many other professions have opened up and um, it's become a more uh, sort of uh, your palette is much bigger.
हाँ, अपना करियर एस्टैब्लिश करते करते आपको टाइम लगता है। हाँ। True that.
I mean, the canvas is much larger for women now.
Exactly, हाँ।
So it's uh, it's really nice to have that happen, you know. मेरा जी जी
Okay, अच्छा मैम, अब ये आर्ट गैलरी ये कैसे हुई 16 साल पहले आर्ट गैलरी कहाँ से आ गई आपकी लाइफ के अंदर?
बस ये एक छोटा सा मैंने बॉस्निया के लिए एक art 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 auction I had put together at my residence and I had an artist who was also helping me out, Fahim, at that time.
Okay.
और फिर हम मुख्तलिफ आर्टिस्टों पास गए, हमने कहा भाई हम बच्चों के लिए सर्दियों के लिए कपड़े करने के लिए we had to get funds together.
Okay.
तो we selected some painters और उनका हमने एक बड़ा अच्छा ऑक्शन किया which was very successful. और उसके बिल्कुल वो मैंने अक्टूबर या नवंबर में किया था in 1995 and in March 1996 I inaugurated my art gallery because uh, my mother had a space in the in her office which was at Staff Lines.
Okay.
There were almost three, four rooms. She was she was a working woman.
Staff lines.
Um, staff lines ये सिविल लाइंस के पास सदर में.
अच्छा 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 alright
So it was a nice big house and वो रेंट पे था. तीन चार कमरे खाली थे. So I just uh, decorated it with whatever I had. I didn't make any investment except for a straw matting. और और बोरी के कपड़े से मैंने वो straw matting थी हाँ और बोरी के कपड़े से मैंने वो सारा वुड पे लगाया you know for the for the Lasani wood के ऊपर where the paintings would hang और and I started the gallery because I just finished my education.
ठीक है हम्म Straw matting. How did you come up with the idea? It's actually very cool. हाँ. Hmm. Hmm.
Um, I'd done my um, उस वक्त मैंने हाँ I was about to complete my masters. I had to go back. I was actually studying film and uh, उसके लिए मुझे एक फिल्म जाके एंटर करनी थी. I was also making a film which had to be finished and completed and given in.
Okay. What kind of film was that?
It's on the role of women uh, Behind the Veil के नाम से.
All right. Oh, ah, the topic is so touchy, <laughs> you know.
बल्कि I wish I had brought it in, you could have shown some clips of it. हाँ, so it was all all about the women who had fought and uh, who have uh, कह लें paved the way for us कि हम यहाँ इस मकाम पे अब हैं. पीपल uh, उसमें लोग हैं जैसे कि uh, आपकी सायरा काज़मी हैं, अनीता ग़ुलाम अली हैं, uh, सायरा इरशाद हैं, Sheema Kermani, a lot of women.
Hmm. Hmm.
I mean some very very uh, even Asma Jahangir is in it.
Ah, अच्छा.
So some very interesting women are in it and they have their views and all. तो वो मैंने एक अपनी थीसिस के लिए बनाई थी और उस फिल्म की कंप्लीशन थी वापस जाके बॉस्टन में where I was being educated.
Hmm.
तो ये गैलरी मैंने शुरू इसलिए कर दी कि मैं वापस आके I will run the gallery and also do some commission work and my जिसमें डिग्री थी मेरी and that's what I exactly did because but the gallery has become I, I had to sort of focus on the gallery because जब आप एक चीज़ करते हैं तो फिर आप सही तरह करें फिर बहुत सारी चीज़ें आप एक साथ उसमें ना डालें फिल्म मैं टाइम टू टाइम करती रही not in the first part of my career कह लें और उसकी वजह से मैंने बहुत जगह ट्रैवल किया I, I must have traveled over uh, to 20 countries, exhibited works of artists.
सही है. Okay. हाँ हाँ. Hmm. I wish I can have your life.
हाँ, and I and I <laughs> I know.
I, I mean, not your life, a wife like yours.
And you know, uh, it was it was so interesting कि I I met so many nice people and uh, इसमें intellectuals भी थे, diplomats भी थे, United Nations के लोग थे.
Right. I'm sure, I'm sure.
So it was a wonderful experience.
अच्छा मैम पता है क्या थोड़ा सा इशू ये हो गया कि आपसे ज़्यादा बात ही नहीं हो पाई हमारी और सेगमेंट का टाइम भी ख़त्म हो गया बट then आपको यहीं पे मुझसे प्रॉमिस करना पड़ेगा that you have to come back because आपके views बहुत क्लियर हैं you have a very clear vision of what you doing even about life not everybody has it लोग बहुत कंफ्यूजन में ज़िंदगी गुजारते हैं आपसे हमें और भी जैसे ना इस्तिफ़ादा हासिल करना होगा तो आप हम दोबारा हाजिर होंगे हमारे पास <laughs>
जी जी अच्छा okay ji that's right right ज़रूर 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 no That will be a pleasure for me
Thank you so much ma'am अभी thank you so much for coming मेरी तो बात चलती रहेगी इनसे ऑफर भी लेकिन अभी मसला ये है कि प्रोग्राम का वक्त ख़त्म हो गया है व्यूअर्स कल हम फिर आपकी खिदमत में हाजिर होंगे और ये जो पोल का आज का सवाल है जिसका जवाब आपको काइंड ऑब्वियस ही हो गया है कल हम ये भी डिस्कस करेंगे।
बहुत बहुत
आप ईमेल कर सकते हैं Healthy Morning at health dash T V dot T V और हमारे फेसबुक पे एड्रेस है W W W dot Facebook dot com slash health T V dot T V. इस पेज को जाके लाइक कीजिए और इसकी वॉल पे भी आप हमसे डायरेक्टली बात कर सकते हैं। फ्राइडे का हमारा क्वेश्चन है कि सिर्फ ख़वातीन ही खाना बनाए बने सिर्फ ख़वातीन ही को खाना बनाना चाहिए, हाँ या नहीं? हमारा फ्राइडे का क्वेश्चन था जिसमें हमें ये जवाब आया कि ठीक है उनको करना चाहिए, लेकिन मर्द हजरात को इक्वली उनके साथ पार्टिसिपेट करना चाहिए, क्योंकि आजकल ख़वातीन उनके साथ इक्वली घर के खर्चे और हर चीज़ में पार्टिसिपेट करती हैं। जी व्यूअर्स, आज के पोल का सवाल कल, और आप अपना रखिएगा बहुत ज़्यादा ख्याल, Health tv देखते रहिएगा। कल हम फिर हाजिर होंगे। अल्लाह हाफिज़।